जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नया एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों, आज हम लोग illustrator में एप्पल का लोगो डिज़ाइन करना सीखेंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ से सर्कल ले लेना है और एक सर्कल आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है, कुछ इस तरह से। दोस्तों, सर्कल ड्रॉ करने के बाद में हम यहाँ से कॉर्नर पे जाते हैं और इसका कलर अभी हम नॉन कर लेते हैं। नन करने के बाद इसका आउटलाइन जो है, आउटलाइन हम यहाँ से बढ़ा लेते हैं। एक डेप्थ है तो कम से कम हम इसे सेवन डेप्थ कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ से मूव टूल पे क्लिक करते हैं और अल्ट बटन को होल्ड करके हम इसकी कॉपी बनाते हैं। ये दोस्तों एक और मैंने यहाँ इसकी कॉपी बना ली। कॉपी बनाने के बाद फिर से मूव टूल पे क्लिक करना है, दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से एक ऑप्शन दिखाई देगा शेप बिल्डर टूल, जिसका शॉर्टकट की होता है शिफ्ट प्लस एम। आपको शेप बिल्डर टूल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से इसमें लाइनिंग खींचना है और ये दोनों ऑब्जेक्ट को इंटरसेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर से मूव टूल पे अप्लाई करना है। फिर आपको यहाँ से क्या करना है कि डायरेक्ट सिलेक्शन टूल पे क्लिक करना है, इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड का डाउन एरो होता है, उस पर क्लिक करके कुछ इस तरह का इंटरफेस बना लेना है। दोस्तों आपका शेप कुछ इस तरह का हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से इसी बटन पे क्लिक करके और इस दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है और यहाँ से इसका कॉर्नर क्या कर लेना है, राउंड कर लेना है। देन फिर से इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है और पुनः वही काम करना है, कॉर्नर को राउंड कर लेना है। दोस्तों आपका इंटरफेस जो शेप है इस तरह से दिखने लगेगा। फिर से मूव टूल पे यहाँ से क्लिक करना है और सर्कल में जाना है और यहाँ पे एक सर्कल और आपको बनाना है कुछ इस तरह से। दोस्तों सर्कल को थोड़ा सा हम और नीचे कर लेते हैं यहाँ पे, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब क्या करना है, मूव टूल पे क्लिक करना है, दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद फिर से जाना है आपको शेप बिल्डर टूल पे। शेप बिल्डर टूल पे जाने के बाद सिर्फ बीच वाले ऑब्जेक्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अप्लाई करना है और इस वाले ऑब्जेक्ट को आपको क्या कर लेना है, इस वाले ऑब्जेक्ट को आपको हटा लेना है। यहां से क्लिक करना है और इसको हम साइड कर लेते हैं। दोस्तों कुछ इस तरह से आपका ऑब्जेक्ट ये साइड हो जाता है और इसे हम डिलीट कर लेते हैं। इस वाले ऑब्जेक्ट पे क्लिक करना है और इसको भी हम यहाँ से हटा लेते हैं। अब दोस्तों इस वाले ऑब्जेक्ट को हम यहाँ से रोटेट करते हैं कॉर्नर पॉइंट पे लेकर के और इसे उठा करके हम यहाँ पे डाल लेते हैं कुछ इस तरह से। अब दोस्तों आपका इंटरफेस किस तरह से दिखने लगेगा। फिर से मूव टूल पे क्लिक करके दोनों ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से कलर में जाना है और जो कलर आप करना चाहते हैं वो कलर आप कर सकते हैं। यहाँ से बैकग्राउंड शेप, जिसको आउटलाइन शेप बोलते हैं, आउटलाइन पे भी जाना है और यहाँ से आपको ब्लैक पे क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों आपका जो है कि एप्पल का लोगो इस तरह से बन करके रेडी हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसी तरह का डिजाइनिंग चीज़ सीखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।